बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में डिस्कस करते हैं malignant neoplasms of nasal cavity का topic. तो आ, सबसे पहला जो Malignant कैंसर है nasal cavity का वो होता है carcinoma of nasal cavity. Carcinoma आपको पता है कोई भी म्यूकस मेम्ब्रेन है जिसने नोज़ या पैरानेजल साइनसेस को लाइन किया हुआ है, तो उस आ, उस म्यूकस मेम्ब्रेन पे जो है ना एपिथेलियम होती है, उस एपिथेलियम की अगर प्रोलिफ्रेशन हो जाए, उसका कैंसर डेवलप हो जाए, तो ये होता है स्क्वामस सेल कार्सिनोमा। ठीक है, तो स्क्वामस सेल कार्सिनोमा जो है ना तीन टाइप्स का ती, तीन टाइप्स का है हमारे पास। एक तो वेस्टिब्युलर है, ये वेस्टिब्यूल वाले रीजन से राइज कर रहा होता है, ठीक है, वेस्टिब्युलर रीजन से। दूसरा होता है सेप्टल स्क्वामस सेल कार्सिनोमा, ये जो है ना म्यूकोकुटेनियस जंक्शन जो होता है सेप्टम का, उधर से राइज कर रहा होता है, जो नेजल सेप्टम है, यानी कि anterior part of nasal septum से राइज कर रहा होता है। और इसमें आपने यह बात याद रखनी है कि बर्निंग होगी, यानी बहुत ज़्यादा जो है ना जलन होती है नोज़ में, बर्निंग और सोरनेस होती है, ठीक है। इसी वजह से इसको जो है ना नोज़ पिकर्स कैंसर भी कहते हैं, ठीक है, नोज़ पिकर्स कैंसर, यानी कि बंदा जो है ना बार बार नाक को जो है ना वो साफ़ कर रहा होता है, बहुत जलन हो रही होती है, इस वजह से नोज़ पिकर्स कैंसर भी कहते हैं सेप्टल स्क्वामस सेल कार्सिनोमा को। इसके बाद लैटरल वॉल का स्क्वामस सेल कार्सिनोमा हो सकता है। तो जो लैटरल वॉल का स्क्वामस सेल कार्सिनोमा है ना, ये आपने याद रखना है, ये मोस्ट कॉमन वैरायटी है squamous cell carcinoma of nasal cavity की, ठीक है। इसके बाद एडिनो कार्सिनोमा या एडिनॉइड सिस्टिक कार्सिनोमा हो सकता है। एडिनो ये कौन से हैं? ये जो म्यूकस मेम्ब्रेन में जो ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं, जो म्यूकस सिक्रीट कर रहे हैं, उन ग्लैंड्स का कार्सिनोमा हो सकता है। तो ये था कार्सिनोमा ऑफ nasal cavity, इसमें स्क्वामस सेल कार्सिनोमा था और एडिनो कार्सिनोमा था। दूसरा कार्सिन जो है ना Malignant कैंसर होता है Malignant मेलानोमा। मेलानोमा क्या होता है कि जो है ना वो मेलानोसाइट्स जो होते हैं उनका उनकी Malignant प्रोलिफ्रेशन होना शुरू हो जाती है। तो Malignant मेलानोमा में आपने याद रखना है कि स्लेटी ग्रे और ब्लूइश या ब्लूइश ब्लैक सा एक पोलिपॉइड पोलिपॉइड मास प्रेजेंट होगा। और मोस्ट फ्रीक्वेंट साइट कहाँ है जिधर ये अक्कर होता है? Anterior part of nasal cavity में, ठीक है। इसमें याद रखने वाली चीज़ क्या है कि एक स्लेटी ग्रे या ब्लूइश ब्लैक सा पोलिपॉइड मास होगा और मोस्ट फ्रीक्वेंट साइट होती है anterior part of nasal cavity. इसके बाद तीसरा जो Malignant कैंसर है nasal cavity का वो होता है एस्थीजियो न्यूरोब्लास्टोमा। एस्थीजियो न्यूरोब्लास्टोमा क्या होता है? इसको ऑल्फैक्टरी न्यूरोब्लास्टोमा भी कहते हैं। इसमें क्या होता है कि मैंने आपको जब benign neoplasms of nasal cavity पढ़ाया था तो उसमें बताया था कि एक बिनाइन ट्यूमर हो रहा होता है nasal cavity का, जिसको आ, आ, जिसको कहते हैं इन्वर्टेड पेपिलोमा। इन्वर्टेड पेपिलोमा क्या था? जो नॉन ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम थी, यानी कि जो नीचे मिडल पार्ट में और सारे ये इंफीरियर पार्ट में जिस एपिथेलियम ने किया हुआ था सराउंड, उसका कैंसर जब हो तो जिसको श्नाइडेरियन मेम्ब्रेन भी कहते हैं, उसका अगर बिनाइन कैंसर हो तो उसको कहते हैं इन्वर्टेड पेपिलोमा। अगर जो है ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम जो ये सुपीरियर रीजन में होती है, इस रीजन में जो है ना ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम होती है, जहाँ से ऑल्फैक्टरी सेंसेशंस जा रही होती हैं क्रिब्रिफॉर्म प्लेट के थ्रू ऊपर ब्रेन में, इस इस मेम्ब्रेन, इस एपिथेलियम में अगर Malignant ट्यूमर हो जाए इसका, तो इसको कहते हैं ऑल्फैक्टरी प्लाकोड ट्यूमर या ऑल्फैक्टरी न्यूरोब्लास्टोमा या एस्थीजियो न्यूरोब्लास्टोमा, ठीक है, कि ऑल्फैक्टरी एपिथेलियम का ट्यूमर। सिम्टम्स इसके क्या होंगे? यूनिलैटरली ये होता है, अफेक्ट करता है और यूनिलैटरल नेजल ऑब्स्ट्रक्शन कॉज करता है। इसके बाद ये वस्कुलर ट्यूमर होता है तो एपिस्टेक्सिस कॉज करेगा और इसके अलावा ऑर्बिट को इन्वेड करके ऑर्बिटल सिम्टम्स भी कॉज कर सकता है, जैसे कि प्रोप्टोसिस है या डिप्लोपिया या हेडेक है, ब्लर्ड विजन है। इसके बाद इन्वेस्टिगेशन में क्या क्या करेंगे, इंट्रानेजल या एंडोस्कोपिक एग्जामिनेशन हमने की तो हमें पता चलता है कि एक फ्राइएबल सा चेरी रेड मास है, ठीक है, चेरी रेड पॉलीपॉइड मास हमें nasal cavity में नज़र आ रहा है। इसके बाद जो एक्सटेंट ऑफ ट्यूमर है उसको चेक करने के लिए हाई रेजोल्यूशन सीटी या एमआरआई करेंगे, उससे हमें एक्सटेंट पता लग जाएगा। और ट्यूमर की नेचर को पता करने के लिए बायोप्सी करते हैं। बायोप्सी में हमें ट्यूमर दो तरह से प्रेजेंट हो सकता है कि या तो ये लो ग्रेड ट्यूमर है या हाई ग्रेड ट्यूमर है, ठीक है। लो ग्रेड ट्यूमर में आपने याद रखना है सूडो रोजेट्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, सूडो रोजेट्स। सूडो रोजेट्स क्या होते हैं कि अब फॉर इंस्टेंस के सेल सेल की प्रेजेंटेशन है ये कि ऐसे एक दरमियान में स्पेस होगी और ऐसे बाकी सेल्स जो है ना ऐसे एक फूल की तरह जो है ना साथ ऐसे लगे होते हैं, ठीक है, ऐसे से बाकी से सेल्स जो है ना ये ऐसे एक रोजेट की शक्ल बना लेते हैं, इसको कहते हैं सूडो रोजेट्स। जबकि जो हाई ग्रेड होगा इसमें कोई सूडो रोजेट्स प्रेजेंट नहीं होते और न्यूक्लियर पॉलीमॉर्फिज्म होता है, यानी कि कैंसर बहुत ज़्यादा ग्रो कर जाता है, ठीक है। तो बायोप्सी में हमें पता लग सकता है कि लो ग्रेड है जिसमें सूडो रोजेट्स प्रेजेंट होंगे, या हाई ग्रेड हो सकता है जिसमें सूडो रोजेट्स नहीं होंगे और न्यूक्लियर पॉलीमॉर्फिज्म होगा। इसके बाद ट्रीटमेंट देख लेते हैं एस्थीजियो न्यूरोब्लास्टोमा की। तो आपने याद रखना है कि ट्रीटमेंट इसकी होती है क्रेनियोफेशियल रिसेक्शन विद रेडिएशन, ठीक है। क्रेनियोफेशियल रिसेक्शन क्या होती है कि ये न्यूरोसर्जन जो है ना वो परफॉर्म करता है सर्जरी। करते क्या है कि ये ऊपर जो स्कल है ये अंदर सारा ब्रेन है, करते क्या है कि इधर एंटीरियर क्रेनियल फॉसा को जो है ना ओपन करते हैं एक्सटीरियर से, ठीक है, और इधर जो भी ट्यूमर प्रेजेंट होगा उसको सारे के सारे ट्यूमर को रिमूव कर देंगे, ठीक है। इसको कहते हैं क्रेनियोफेशियल रिसेक्शन, और रेडिएशन के थ्रू भी हो सकता है, ठीक है।
रेडिएशन दो तरह से दी जा सकती है कि या तो ऑपरेशन से पहले रेडिएशन दें, प्री प्री ऑपरेटिव रेडिएशन दें और उसके बाद रिसेक्शन करें, या प्री ऑपरेटिव कीमोथेरेपी भी दें और साथ रेडिएशन भी दें और फिर उसके बाद रिसेक्शन करें। ठीक है, तो ये दो तरह से हो सकती है। तो आपने याद रखना है कि क्रेनियोफेशियल रिसेक्शन और रेडिएशन जो है ना एस्थीजियो न्यूरोब्लास्टोमा की ट्रीटमेंट है। इसके बाद अगले भी कुछ ये रेयर ट्यूमर्स होते हैं, रेयर Malignant ट्यूमर्स हैं nasal cavity के, इनको डिस्कस कर लेते हैं। तो हेमेंजियोपेरिसाइटोमा हो सकता है। ये कैसे होता है? ब्लड जो कैपिलरीज होती हैं उन कैपिलरीज के ऊपर जो है ना पेरिसाइट्स एक सेल पेरिसाइट्स प्रेजेंट होते हैं, ये स्पेशल सेल्स होते हैं जो कैपिलरीज के ऊपर प्रेजेंट हैं। अगर इनकी प्रोलिफ्रेशन हो जाए Malignant तो इससे हेमेंजियोपेरिसाइटोमा हो सकता है, या लिम्फोमा हो सकता है, रेयरली एक non Hodgkin's lymphoma nasal cavity में डेवलप कर सकता है, या प्लाज्मा सेल्स का जो प्लाज्मा सेल्स का Malignant ट्यूमर हो सकता है जिसको प्लाज्मा प्लाज्मासाइटोमा कहेंगे, या सार्कोमास भी हो सकते हैं।